कि वेल्कम टू बैक स्मार्टिस्ट्टिव मिसन अकाइडमे के यूटूब चल्में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिजिनिंग की जिसका यह दोस्तों पार्ट नंबर क्या है 139 यानि के वह 129 इस वीडियो में दोस्तों आपको पांच यानि कि टॉफ फाइब कोशन इंपोर्टन वेरे इंपोर्टन कोशन बताए जाएंगे जो बार बार परिच्छाओं में पूंचे जाते हैं दोस्तों और यह सभी परिच्छाओं के लिए बहुत ही महत्कून कोशन है और आपको पार्ट नंबर 139 यानि कि इस रिजिनिंग की वीडियो में आपको यह कोशन आसान से ट्रिक के साथ बताए जाएंगे जिससे कि आप एक्जाम में कम टैम में ज़्यादा कोशन अटेम्ड कर पाएंगे तो आईए देखते हैं दोस्तों वेरी इंपोर्टन टोफ फाइब कोशन दोस्तों आपका फर्स्ट नंबर कोशन दिया गया है दी गई शंकला में अगला पत क्या होगा यानि कि आपको यह कि शंकला दे रखे गई है आपसे यह अगला पत पूच्छा जा रहा है क्या पूच्छा जा रहा है अगला पत पूच्छा जा रहा है तो दोस्तों आप इ अब देखिएंगे आप क्या करेंगे यह जो आपकी ऐलफ़ावट दिएगे इनको नम्बरिंग से आप रीड करेंगे तो आपका कोश्टन एले कौस्टण ही। स्याहर्टीन साथ स्याहरत को जिए। और फीरे द्रीक्म तहले लिए ले उससी में पाइसे और हम और च खलीरक से अभू है! क्युआ है। glad not pa mayo sau करें अनुक्यियों पाइसे बना ते प्यार है हमेदगे हमेदाट संग के जाहता K-L, M-N, अब या क्या होगा, ऐसे होगा, O, और यह दो पी, यानि कि पहले क्या हो रहा है, ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे हो रहा है, ठीके दो दो, लग यह एक सीरिल इसका बन रहा रहा है, अज़ी है, तो इस कौश्शन का आंसर जो है, वो आपा क्या है, option number आपका क्या है B है PO यानि कि इस question में अगला पत क्या है ये आपका है O 0 sorry दोस्तो PO यानि कि जो आपका right answer है option number B PO ये आपका क्या है जो लूप्टर संग्या यानि कि यहाँ पर मिस्ता यानि कि यहाँ पर क्या होगा P और O आएगा यानि कि जो आपका राइटन से रहा है अप्स नमबर बी उम्मीद है तो आपको यह को समझ में आ गया होगा अगर आप एक जब में ऐसे को सनाते हैं तो आप अच्छे से सॉल्ट कर लेंगे नेस्ट को सन दोश्टों आपको सेकंड नमबर कोशन है नीचे दी गई काँजन है फिरे ने वेन डाेग्राम कैसे बनेगा तो आपको दुस्तों बता दे जो पूरुस होता है पूरुस होता है उस एक हमने सरकेल ले लिया अप पूरुस के अंतरगती के आए थैंगे पीटा आइंगे और रहें का इंजिनियर्ट तो कुछ इसका डायग्राम ऐसे बनेगा यानि कि कुछ पिता क्या इंजिय में आरे अगा कुछ पुरूश इंजिनिय ह akl यह इसका डाइग्राम ऐसे बने गा लाएँ तो आप देख 25 अनुम्झष नंस नंबर जा रहा हूं यानि कि इसका रॉल्डली डिसक समय समें अगे और आप Ebola Mr Matrix दोस्तों आपका ठड़ नमबर कुस्टन है ये दि प्लेस का अर्थ मल्टिप्लाइए और माइनस का अ इर्थ डिवाइड है और डिवाइड का अर्थ है माइनस है तो दोस्तों आपको कुस्टन देगा है 25 divided 5 plus 96 minus 3 into यानि कि multiply 31 तिसको हम कैसे करेंगे आइए देखते हैं हम क्या करेंगे दोस्तो आपको गया है दिया गया है 225 आप देखेंगे आपको भाग का अर्थ क्या बताएगा है यानि भाग का अर्थ क्या बताएगे माइनस बताएगे माइनस के लिए 5000 5 फिर फ्रेएंगे 5 5 5 प्लेश करेंगे sulph 5 मल्टिप़ाई कि आगे मल्टिपलाइ कर दिया सब में इसको दोस्तों больше सब्सक्र Basic साउगे तो पहले किistine इसमें पहले बहाग करते हैं बहाग करेंगे तो इसका किए आजाएगे यहाँ पर क्या हो जाएगा 32 हो जाएगा फिर क्या करेंगे गुणा करेंगे फिर 5 का 32 से गुणा करेंगे तो आपका कितना आजाएगा आपका आजाएगा 160 यानि कि दोस्तों फिर ऐसे हो जाएगा क्या स्थाफ और यह दो इस शुर्देट पर शुक आगेसे सब्सक्राइब बैसे क्लिप्स्च फट्पार जो भी गूसे जले गाई, ड की सब्सक्रान करें, कैंवे टो आप 10 मन में चैख भाए को दोस्तों अगर हमारे वीडियो देख पा रहे हैं अच्छे से को समझ पा रहे हैं तो हमारे वीडियो का क्या करें लाइक करें और बीजरूर करें अपने फ्रेंड़ों में वाट्स आप टेली ग्रम फेस्बुक जितने भी आपके इस्टेड़ी गुरूफ है उनमें जटा अप हमारे चैनल पर आप हमारे चैनल पर आए हैं और आप हमारी वीडियो कोैंटर्धिक है और हमारे वीडियो अच्छी निया हुआ आप है करना किलिक करके सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करले तो साइड में पेल आइकन के एक बटन होगी दो उसको प्रेस करके का लेना जिससे कि हमारी जो भी रिजिमिंगे SoTrick वीडियो है इंपोर्टन कोशन की वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुँचे तो दोस्तो आईए देखते हैं कोशन नमर फूर तो दोस्तो कोशन नमर फूर में आपको दिया गया है नीचे दी गई प्रेशन में लिप्त संख्या ग्याद किजिए यानि कि ये जो लिप्त संख्या है ये दोस्तो आप ग्याद करनी है अगर आप क्या करें ऐसा क्या करें कि इन दोनों को करके 38 आजाए तो ऐसा हम कुछ दोस्तो करने सकते हैं अगर हम बात करें कि इन दोनों को इन दोनों को अगर क्या करें कि मारा 37 आजाए फिर भी हमारा क्या आजाए गन नहीं आएगा तो फिर दोस्तों हम ऐसा क्या करें कि हमारा यह विजा तो फिर अब हमारे पास दोस्तों एक मैठर बचा आए जैसे कि इन दोनों को ऐसा क्या करें कि 44 आजाए तो हम क्या करेंगे दोस्तों इन दोनों को माइनस कर देंगे जब माइनस करेंगे तो चार आएगा इंटु क्या कर देंगे गैरा का तो हमारा क्या जाएगा चावालिस आजाएगा फिर हम इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारा आता है फाइफ यहां पर इलेवन से मल्टिप्लाइ कर देंगे अच पर ना जाएगा जो फिर आ में आजरा रहा हुआ है यानि कि आपको रायट अंसर हो जाएगा उप्सट नमर ए हो जाएगा उम्मीद दोस्तों आपको यह कोशन पिचिश समझ में आया होगा अगर आपको इया इसे कोशन आते हैं तो इसकोंड आपको अच्छी से एटेम्प्ट कर पाएगे तो आए वाइफाय नीचे दी गई अकर्ति में कुल कितने तिरपुझ है दोस्तों आपको बताना है इसमें कुल कितने तिरपुझ है तो आएए देखते हैं अब देखेंगे आप एक दो तीर चार पांच छह साथ आठ नो दस गैरा बारह दोस्तों यहां पर अभी आपके बारह जिपाद् समर्णाओर दोस्तों दोस्तों टीर हो गया 1 7,6 जदुद्ध में कुल करना है दोस्तों हां चेभ़ी तिरु आपको मैं यहां वेश कैagen 2500 चेभ टरहिए और प्र यहीं कितने दृूसाय अब आप कुछ कम समझ में आ रहा हो गया, आपको अच्छे समझाते हैं, तो आप क्या करेंगे, आप देखना, पॉइंट नोट करना दोस्तों, क्या पॉइंट, यानि कि ये क्या हो गया, आपका 1 हो गया, फिर ये आपका 2 हो गया, ये 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये आपका 3 हो यह आपका 4 हो गया फिर दोस्तो 5 हो गया 6 हो गया 7 8 9 10 11 12 ठीक है दोस्तो फिर क्या हो जाएगा आपका यह एक पूरा एक बनेगा 13 14 15 16 17 18 19 20 यानि कि आपके यह हो गया 20 दोस्तो यानि कि आपके 20 हो गया यानि कि जो आपका राइट अन्सर हो जाएगा वो क्या होगा अप्शन नमबर डी हो जाएगा 20 यानि कि आप से पूंचा गया कोशन में कि आकरती में कुल कितने तिरूज दिये गए हैं तो आपको क्या बताना है इस आकरती में आपको 20 तिरूज दिये गए दियाए धर देखने कि इतेजैने कि कोश्ञ नमबर led का डेखने क्या का बanti faced इस question को कैसे बतायागे आची समझना है जिससे कि आप एक्जाम में आशे question miss करके ना पाएं तो दोस्तो आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लग रही है हमारे question अच्छी लग रहे हैं समझाने के तरीका आपको अच्छी लग रहा है नहीं तो ऐसे question को आपको बहुत time लग जाता है और आपकी एक्जाम में timing निकल जाते हैं जिससे कि आपके exam में question छूट जाते हैं तो फिर आप दोस्तों यही सुचते हैं कि कास हमें भी ऐसी trick पता होती जिससे कि हम exam में कम time में ज्याद़ question attempt कर पाते हैं और हमारा सेलेक्शन हो जाता दोस्तों ऐसे ही आप को हमारी के सौट ट्रिक वीडियो देखते रहें यानि कि आप हमारे चैनल स्मार्ट इस्ट डिमिसन अकैडमी में जुड़े रही हैं आपको डेली reasoning सौट ट्रिक वीडियो प्रोवाइड कराया जाती है जिसे और अगर आप कोई भी डाउट हो तो आप हमसे जरूर से एर करें तो दोस्तों मिलते हैं अपनी next वीडियो में तब तक लिए दोस्तों जय हैं जय भारत